नमस्कार, मैं विक्रांत शैलजा उल्हास देशमुत, महराश्ट्र में एक शिक्षा विशे शज्ज हूँ, आज मैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण विशे पर बात करने वाला हूँ, जो आपके बच्चे की पढ़ाई को और भी बहतर बना सकता है। यह विशय है Artificial Intelligence यानी कृत्रिम बुद्धी मत्ता का उप्योग करके आपके बच्चे की पढ़ाई में मदद करना। इस वीडियो में मैं आपको यह बताऊंगा कि AI कैसे आपके बच्चे की पढ़ाई को अधिक प्रभावी और आनंद दायक बना सकता है। और आप एक माता- के रूप में इन टूल्स को उनके रोजाना के रूटीन में कैसे शामिल कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले चलिए समझते हैं कि AI यानी Artificial Intelligence क्या है। AI एक ऐसी तकनीक है जो मशीनों को इनसानों की तरह सीखने और सोचने में सक्षम बनाती है। आपने इसे अपने रोजमर्रा के जीवन में भी देखा होगा बिना जाने। जैसे जब आप Google Maps का उपयोग करके सबसे तेज रास्ता ढूनते हैं। या जब YouTube आपके पसंदीदा वीडियो सुझाता है, यह सब AI की ही देन है, जो आपके व्यवहार और पसंद से सीखता है। अब आप सोच रहे होंगे, AI मेरे बच्चे की पढ़ाई में कैसे मदद कर सकता है। AI पढ़ाई के तरीके को बदल रहा है, बच्चों की जरूरतों के हिसाब से टूल्स उपलब्द करा रहा है। जरा सोचिए, एक ऐसा एप जो आपके बच्चे के प्रदर्शन के आधार पर सवालों की कठिनाई को अपने आप बदल देता है। यही है AI की ताकत शिक्षा में। यह एक ऐसे ट्यूटर की तरह है, जो 24 घंटे उपलब्द रहता है और आपके बच्चे को हर मुश्किल विशय में मदद करता है। अब चलिए, जानते हैं कि AI आपके बच्चे को क्या फायदे दे सकता है। पहला, व्यक्तिगत सीखने का अनुभव AI से चलने वाले प्लेटफॉर्म्स जैसे BYJU's और Khan Academy आपके बच्चे के लिए व्यक्तिगत सीखने का मार्क बनाते हैं। यह एप्स आपके बच्चे की ताकत और कमजोरी के आधार पर सीखने का स्तर्थ तैय करते हैं। उदाहरण के लिए अगर आपका बच्चा गणित में कमजोर है, तो Khan Academy सरल सवालों से शुरुवात कराएगा जब तक कि आपका बच्चा आत्मविश्वास न बना ले। दूसरा, Interactive Learning Tools, AI से पढ़ाई को मज़ेदार और Interactive बनाया जा सकता है। जैसे Duolingo, जो Games और Quiz के माध्यम से भाशाई सिखाता है, और वो भी आपके बच्चे की रफ़तार से। एक और अच्छा उदाहरण है, Prodigy Math Game, जो गणित के पाठ को एक मज़ेदार खेल में बदल देता है, जिससे पढ़ाई खेल की तरह लगती है, काम की तरह नहीं। तीसरा, हमेशा उपलब्ध, AI टूल्स हमेशा उपलब्ध होते हैं, जब भी आपके बच्चे को जरूरत हो, जाहे सुबह हो या रात, भी तुरंत मदद कर सकते हैं। उदारण के लिए, चैट GPT आपके बच्चे की किसी भी समय होमवर्क में मदद कर सकता है, और आसान तरीके से समझा सकता है। चौथा, होमवर्क में सहायता, होमवर्क की बात करें तो, AI इसमें भी बहुत मददगार सावित हो सकता है। सोक्राटिक बाइ गूगल जैसे टूल्स आपके बच्चे को सवालों का हल स्टेप बाइ स्टेप दिखा कर समझाते हैं। इसी तरह, चैट GPT कठिन विज्ञान के टॉपिक को तोड़ कर सरल बिंदूओं में समझाता है, जिससे आपका बच्चा परेशान नहीं होता। इसे बच्चों में आत्म विश्वास बढ़ता है। AI टूल्स जैसे ग्रेडब व्यक्तिगत फीड़बैक देकर बताते हैं कि किस क्षेत्र में सुधार की जरूरत है ताकि आपका बच्चा सही दिशा में ध्यान दे सके। अब जब हमने फाइदे समझ लिए हैं, चलिए! कुछ खास AI टूल्स और प्लेटफॉर्म्स के बारे में जानते हैं, जिनका आप आज से ही उप्योग कर सकते हैं। पहला, AI आधारित लर्निंग प्लेटफॉर्म्स PYGUs भारत का एक सबसे लोक प्रियर AI आधारित लर्निंग प्लेटफॉर्म है, जो आपके बच्चे के स्कूल के पाठ्यक्रम के अनुसार विभिन्न विशयों में पाठ्य सामगरी उपलब्द कराता है। विदान टुभी एक बहतरीन प्लेटफॉर्म है, जो AI का उप्योग करके व्यक्तिगत सीखने के रास्ते बनाता है। और लाइव कक्षाएं भी प्रदान करता है, जहां शिक्षक आपके बच्चे की खास जरूरतों पर ध्यान के इंद्रित कर सकते हैं। दूसरा, Homework Help Microsoft Math Solver एक शानदार टूल है, जिससे बच्चे गणित के सवालों को स्कैन करके तुरंट समाधान पा सकते हैं। उस सिमात यह हैं। और उनके साथ स्टेप बाइ स्टेप समझा सकते हैं। Photo Math एक ऐसा एप है, जिसमें आपका बच्चा गणित के सवाल की तस्वीर खीच सकता है। और एप उसे हल करके पूरा तरीका दिखाता है। तीसरा, भाशा सीखना। अगर आपका बच्चा नई भाशा सीखने में रुची रखता है, तो Duolingo एक बहतरीन विकल्प है। यह एक AI संचालित एप है, जो इंटराक्टिव पाठों के साथ भाशा सिखाने को मज़ेदार बनाता है। Babel एक और अच्छा एप है, जो AI का उप्योग करके बच्चे की प्रगती के आधार पर पाठों को अनुकूलित करता है, ताकि वह जहां जरूरत हो, वहां सुधार कर सके। चौथा, माता-पिता का नियंत्रण और मॉनिटरिंग आके आपकी ओचिये है। Google Family Link एक AI टूल है, जो आपको आपके बच्चे के एप उप्योग और स्क्रीन समय को मॉनिटर करने और सेट करने में मदद करता है। Custodio एक और टूल है, जो आपको आपके बच्चे की ओन-लाइन गतिविधियों पर नजर रखने और उनके डिवाइस उप्योग के लिए स्वस्थ सीमाय निर्धारित करने में मदद करता है। अब बात करते हैं कि आप इन AI टूल्स को अपने बच्चे की रोजमर्रा की दिन चर्या में कैसे शामिल कर सकते हैं। पहले, Khan Academy को अपने बच्चे के टैबलेट या फोन पर डाउनलोड और सेट करें। यह उपयोग में आसान है और आपके बच्चे को विभिन्न विशयों में सीखने के लिए सामगरी प्रदान करता है। आप अपने फोन पर भी Microsoft Math Solver इंस्टॉल कर सकते हैं। ताकि जब भी आपके बच्चे को गनित के सवालों में मदद चाहिए हो, वह तुरंत पा सके। भले ही आप व्यस्त हो। संतुलन बनाए रखना जरूरी है। आप AI आधारित पढ़ाई के लिए दिन में 30 मिनट निर्धारित कर सकते हैं। उसके बाद पारम पर एक पढ़ाई के तरीके अपनाए। उदाहरण के लिए आपका बच्चा डियो लिंगो पर 20 मिनट तक नई भाशा का अभ्यास कर सकता है। फिर उस भाशा में कोई किताब पढ़ सकता है। अपने बच्चे को नियमित प्रेक लेने और शारीरिक गतिविध्यों में शामिल होने के लिए प्रोत्साहित करें। जैसे प्रोड़जी में गणित का अभ्यास करने के बाद वह बाहर जाकर खेल सकता है। आपके बच्चे की प्रगती को मॉनिटर करना महत्वपूर्ण है। हर सप्ता, BYJU's या Khan Academy पर उसकी उपलब्धियों को देखें। ताकि समझ सके कि कहां उसे अधिक मदद की जरूरत है। Google Family Link जैसे Tools का उप्योग करें। या देखने के लिए कि वह कितनी देर तक शिक्षा Apps का उप्योग कर रहा है। और कितना समय मनोरंजन पर विता रहा है। उन्हें उनके लक्षों पर बने रहने के लिए प्रोटसाहित करें। और उनकी सफलताओं का जश्न मनाएं। अंत में मैं आपकी कुछ सामान ये चिंताओं का उत्तर देना चाहूंगा। स्क्रीन समय को लेकर चिंता करना स्वाभाविक है। इसे नियंतरित करने के लिए आप AI आधारित पढ़ाई के लिए एक घंटे की दैनिक सीमा निर्धारित कर सकते हैं। और सुनिश्चित करें कि आपका बच्चा नियमित ब्रेक लेता है। उदाहरण के लिए 30 मिनट की पढ़ाई के बाद वह कुछ समय बाहर खेल सकता है। AI लर्निंग को शारीरिक गतिविधियों के साथ जोड़ें। जैसे एक AI टूल का उपयोग करके गणित का अभ्यास करने के बाद आपका बच्चा कोई खेल खेल सकता है या किसी रचनात्मक गतिविधि में शामिल हो सकता है। जैसे ड्राइं। कुछ माता-पिता को यह चिंता होती है कि बच्चे AI पर अधिक निर्भर न हो जाएं। इसलिए इन टूल्स को पूरक के रूप में इस्तिमाल करें, न कि विकल्प के रूप में। एक यह आपी थी माई इगी थी। उसकी वृद्धी को देखें, जिससे सिध्धान्त को वास्तविक जीवन से जोड सकें। डेटा प्राइवेसी भी एक महत्वपूर्ण चिंता है। सुनिश्चित करें कि आप जिन AI टूल्स का उपयोग कर रहे हैं, वे भरोसे मंद सुरोतों जैसे Google या Microsoft के हों, जो सुरक्षा को प्राथमिक्ता देते हैं। अपने बच्चे को यह भी सिखाएं, कि वह ऑनलाइन किसी भी व्यक्तिगत जानकारी को बिना आपकी अनुमती के साजह न करें। अंत में, AI आपके बच्चे के सीखने के अनुभव को काफी हद तक सुधार सकता है, यह उन्हें अपनी गती से सीखने में मदद कर सकता है, कठिन विशेओं को रोचक बना सकता है, और जब भी उन्हें मदद की जरूरत हो, तुरंत सहायता प्रदान कर सकता है। लेकिन, यह महत्वपूर्ण है कि AI को उनके रूटीन में ध्यान पूर्वक शामिल किया जाए, पारमपरिक पढ़ाई के तरीकों के साथ संतुलन बनाए रखा जाए और उनके उपयोग की निग्रानी की जाए। मैं आपसे आगरह करता हूँ कि इन टूल्स को अपने बच्चे के साथ मिलकर एक्स्प्लोर करें। सबसे पहले एक या दो एप्स जैसे डूो लिंगो या खान अकैडमी को आजमाएं। और देखें कि कैसे ये अध्ययन को अधिक उत्पादक और मज़ेदार बना सकते हैं। AI का उपयोग करके अपने बच्चे की पढ़ाई में मदद करने के बारे में जानकारी लेने के लिए आपका धन्यवाद। मुझे उमीद है कि आपको यह जानकारी उपयोगी लगी होगे और आप इसे अपने बच्चे की शिक्षा यात्रा में शामिल करने के लिए प्रेरित हुए होगे। यदि आपके पास कोई सवाल है या अधिक मार्कदर्शन की आवश्यक्ता है तो कृपया मुझसे आपकी संपर्क जानकारी पर संपर्क करें। मैं आपकी मदद के लिए हमेशा तैयार हूँ और शिक्षा में AI के उपयोग पर और भी टिप्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। ध्यान रखें और खुशहाल पढ़ाई करें। धन्यवाद।